पिछले एक वीडियो में हमने concave mirror की बात की थी। ये ऐसा मिरर है जिसका कि रिफ्लेक्टिंग साइड एक केव बना रहा हो, ये अंदर की तरफ मुड़ी हुई हो। अब concave mirror पे अगर पैरेलल रेस इंसिडेंट हो तो ये रिफ्लेक्शन के बाद एक पॉइंट से ही गुजरती हैं। अब अगर चीजें एक पॉइंट पे मिलें तो उन्हें हम इंग्लिश में बोलते हैं कन्वर्ज करना, यानी कि concave mirror ये पैरेलल रेस को एक पॉइंट पे कन्वर्ज करवा देती है और इस पॉइंट को हम बोलते हैं फोकस ऑफ द मिरर। अब हमने ये भी देखा था कि पैरेलल रेस ये आती कहां से हैं। अब देखो, अगर मान लो कि सोर्स ऑफ light ये मिरर से बहुत दूर पे हो, इतना दूर की ये जो डिस्टेंस है ना, ये कंपेयर टू मिरर साइज ये बहुत ज्यादा बड़ा हो, तो उस केस में हम मान सकते हैं कि सोर्स से जो भी रेस हमारे मिरर पे पड़ रही होंगी वो ऑलमोस्ट पैरेलल ही हैं। अब देखो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस concave mirror की कुछ एप्लीकेशंस के बारे में। आम जिंदगी में हम इसे कहां-कहां इस्तेमाल करते हैं हम ये देखेंगे। तो देखो, एक जगह तो हो गया तुम्हारे biology लैब में रखा हुआ माइक्रोस्कोप। देखो, माइक्रोस्कोप का हम इस्तेमाल करते हैं छोटी-छोटी चीजों को देखने के लिए। यहां पे हम कहीं पे एक स्लाइड रख देते हैं, एक स्लाइड, और इसे हम यहां से देखते हैं लेंसेज के थ्रू, तो हमें बहुत ही जूम्ड इन चीजें दिखाई देती हैं कि अंदर सेल्स में क्या हो रहा है। अब देखो, इसे क्लियरली देख पाने के लिए यहाँ पे लाइटिंग बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं ना, concave mirror का यूज करते हैं। देखो, इस concave mirror पे पैरेलल सन रेज जब पड़ेंगी तो ये इन्हें फोकस कर देने वाला है यहाँ पे कुछ ऐसे, और इसकी मदद से ये स्लाइड ये बहुत ही अच्छे से लाइट अप हो जाने वाली है और हमें चीजें क्लियरली दिखने वाली हैं। तो अगली बार जब तुम अपने biology लैब में जाओ ना, तो इस मिरर को टच करके देख लेना। ये तुम्हें दूर से देखने में भले ही फ्लैट मिरर लगेगा, लेकिन जब तुम इसे टच करोगे ना तो तुम्हें पता चल जाने वाला है कि ये concave mirror है और ये अंदर की तरफ बेंट है। अब देखो, एक और एप्लीकेशन concave mirror का होता है डिश टीवी के एंटेना में। इसे तुमने देख रखा होगा बहुत लोगों की छत पे। इसकी मदद से हम अपने फेवरेट टीवी चैनल्स को देख पाते हैं। तो देखो, ये काम ऐसे करती है ना कि कहीं दूर पे होगा एक टावर जो कि टीवी सिग्नल्स को रेडियो वेव्स की फॉर्म में भेजता है इनकी तरफ। देखो, रेडियो वेव्स ये light ही होती हैं, बस ये हमें दिखती नहीं है। विजिबल light ये अलग होती है और फिर इनविजिबल light ये अलग होती है। तो रेडियो वेव एक टाइप की इनविजिबल light है। अब देखो, क्योंकि ये टावर बहुत ही दूर है ना, इसलिए इससे आने वाली light रेस या फिर रेडियो वेव्स ये ऑलमोस्ट पैरेलल होने वाली है इस डिश टीवी के एंटीना पे। अब देखो, ये जो प्लेट है ये concave शेप का है, यानी कि ये इनकमिंग पैरेलल रेस को ऐसे रिफ्लेक्ट करेगा कि ये सारी रेस ये एक पॉइंट से ही होके जाने वाली हैं, यानी कि फोकस से, कुछ ऐसे। अब देखो, फोकस पे हमने लगा दिया है एक मशीन, ये एक रिसीवर, ये इन सारी रेस को कलेक्ट कर लेने वाला है और फिर ये इसे सेंड कर देगा तुम्हारे टीवी की तरफ, ताकि तुम अपने फेवरेट चैनल को देख पाओ। अब एक और एप्लीकेशन होता है concave mirror का सोलर कुकर में। देखो, सोलर से मेरा मतलब हो गया सूर्य की मदद से, और कुकर ये तो एक चीज हो गई जिसकी मदद से हम खाना बनाते हैं।
तो सोलर कुकर में होता है concave mirror, उसे हम पॉइंट कर देते हैं सूरज की तरफ। तो ये क्या करता है ना कि सूरज की जो रेस है, पैरेलल रेस, उसे ये फोकस कर देता है एक पॉइंट पे, और इस पॉइंट पे हम रख देते हैं कुकर को कुछ खाने के साथ। तो अब देखो इस पॉइंट पे तो हो रही होगी बहुत गर्मी, क्योंकि अब सारी सनलाइट इस पॉइंट पे फोकस्ड है। अब इसी गर्मी की मदद से कुकर के अंदर रखा हुआ खाना ये तुरंत ही पक जाता है। तो ऐसे ही काम करती है हमारी सोलर कुकर। अब आओ एक और अलग सा एग्जाम्पल देखते हैं। देखो इसका इस्तेमाल करते हैं हम टॉर्च में या फिर किसी कार या बाइक की हेडलाइट में। देखो यहाँ पे है एक बल्ब और इसके पीछे लगा हुआ है एक मिरर, यह है concave mirror. अब तुम सोच रहे होगे कि क्या टॉर्च में हम light को एक पॉइंट पे फोकस करते हैं? तो नहीं, असल में इसका बिल्कुल ही उल्टा एप्लीकेशन होता है यहाँ पे। अब इसे समझने के लिए आओ यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। देखो इस एग्जाम्पल में हमने सोर्स को कहीं पे दूर पे रख दिया था और light सोर्स से जो पैरेलल रेस आ रही थी ना, उसे हम रिफ्लेक्ट करवा के एक पॉइंट पे फोकस करवा ले रहे थे। लेकिन देखो क्या होगा जब मैं इस light सोर्स को इस पॉइंट पे ही रख देने वाला हूं। तो इसे समझने के लिए हम एक रे की पाथ पे फोकस करने वाले हैं। देखो पहले एक रे ऐसे आ रही थी और फिर रिफ्लेक्ट होने के बाद ये रिफ्लेक्टेड रे कुछ इस पाथ पे चली गई। अब इस बार मैंने सोर्स को बिल्कुल यहीं पे डाल दिया है, तो इसकी एक रे मैं ऐसे देखता हूं जो कि इस रिफ्लेक्टेड रे की पाथ को ही फॉलो करके ऐसे ऊपर जाए और फिर मिरर को हिट करे, कुछ ऐसे। ये रिफ्लेक्ट करने के बाद कहां जाने वाली है? तो देखो अगर इस रे ने पिछले वाली रे की पाथ को फॉलो किया है तो ये रिफ्लेक्शन के बाद पिछले वाली रे की पाथ को ही फॉलो करते रहेगी हमेशा हमेशा के लिए, और ये कुछ ऐसी चली जाएगी, ऐसे। अब तुम्हें लग रहा होगा कि ऐसा कैसे हो रहा है यार, तो आओ इसे समझने के लिए लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन को एक बार अप्लाई कर लेते हैं। तो मैं इसे हटा देता हूं, हाँ, और ये हो गया मेरा इंसिडेंट रे, और ये मिरर पे यहां पे कहीं पे इंसिडेंट है। तो यहां पे मैं एक नॉर्मल ड्रॉ करने वाला हूं। देखो नॉर्मल मिरर के परपेंडिकुलर एक लाइन होती है। अब नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल, इसे हम बुलाते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। और मान लो कि यहाँ पे दिया हुआ है कुछ 30 डिग्री के बराबर, तो यानी कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन ये भी 30 डिग्री होना चाहिए, यानी कि रिफ्लेक्टेड रे ये भी 30 डिग्रीज बना के ऐसे निकल जाने वाली है। अब इस बार मैं इंसिडेंट रे को ऐसे लेने वाला हूं ताकि वो पिछले रिफ्लेक्टेड रे को बिल्कुल ओवरलैप कर जाए, यानी कि मैं पिछले रे को पूरा उल्टा कर देने वाला हूं। तो देखो ये तो हो गई सेम पिछली वाली लाइन, और ये नॉर्मल, ये तो वही की वही रहने वाली है, यानी कि इस लाइन और इस लाइन के बीच का एंगल ये तो सेम ही रहने वाला है यार, यानी कि 30 डिग्रीज, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस ये इस बार है 30 डिग्रीज, तो यानी कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन ये भी 30 डिग्रीज ही होने वाला है, बिल्कुल पिछले बार की तरह। तो यानी कि ये जो रिफ्लेक्टेड रे है ये भी बिल्कुल पिछली इंसिडेंट रे के ऊपर ही चली जाएगी ओवरलैप करते हुए। तो यानी कि अगर मैं light रे के पाथ को उल्टा कर दूं तो यानी कि मेरी light रे ये अपने जिस पाथ पे वो चल के आई थी ना, उसे पूरा रिट्रेस करके वापस जाने वाली है। अब एक और एग्जांपल देख लो।
मान लो कि हमारे पास कुछ ऐसा सेटअप है, ये एक मिरर है और ये एक मिरर है। अब light रे आई ऐसे टकरा के फिर ये ऐसे रिफ्लेक्ट हो गई, फिर ऐसे रिफ्लेक्ट हो गई। अब यहाँ पे अगर मैंने इस light रे को उल्टा कर दिया, इसके पाथ को उल्टा कर दिया, तो ये light रे बिल्कुल ऐसे जाएगी और फिर रिफ्लेक्ट होके फिर ऐसे और फिर ऐसे अपने इनिशियल पाथ को रिट्रेस करने वाली है, बिल्कुल ही उल्टा चलने वाली है। और इसे हम कहते हैं principle of reversibility of light. यानी कि अगर light रे के पाथ को उल्टा कर दो तो ये सेम टू सेम अपना पाथ फॉलो करके पीछे चली जाएगी। तो इस केस में पहले हमारे सोर्स से पैरेलल रेस आ रही थी और मिरर से रिफ्लेक्ट करने के बाद ये सारी एक पॉइंट पे फोकस हो जा रही थी। अब इस बार मैंने सोर्स को यहीं पे डाल दिया है, इस फोकस के ऊपर। तो अब क्या होने वाला है कि इस सोर्स से light रेस निकलेंगी और ये फिर इंसिडेंट होने वाली हैं। इस पॉइंट से एक पॉइंट से light रेस निकल के इंसिडेंट होंगी मिरर पे और फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद ये सारी light रेस पैरेलल आगे की तरफ चली जाने वाली हैं। तो पहले पैरेलल रेस एक पॉइंट पे फोकस हो रही थी और इस बार एक पॉइंट से निकलने वाली रेस पैरेलल चली जा रही है। तो यानी कि इस डायग्राम में अगर मुझे कुछ चेंज करना है तो बस इन एरोस की डायरेक्शन को, ये देखो, हाँ, इस पॉइंट से निकलने वाली रेस रिफ्लेक्ट करने के बाद पैरेलल चली जा रही हैं। अब इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं एक पैरेलल बीम को जनरेट करने के लिए। अगर मैं concave mirror की फोकस पे एक light सोर्स को रख दूं तो इससे जो light रेस पीछे निकलेंगी और मिरर पे हिट करेंगी ना, तो वो सब कुछ रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पैरेलल डायरेक्शन में ही जाने वाली है। यानी कि एक highly directional parallel beam of light मुझे मिल जाने वाली है। अब देखो, इसी प्रिंसिपल का इस्तेमाल होता है टॉर्च में भी। ये टॉर्च में हमारे पास एक बल्ब है और इस बल्ब को हमने लगा दिया है इस कंकेव रिफ्लेक्टर की फोकस पे। अब देखो, इस बल्ब से जो भी light रेस सामने की तरफ निकल रही होंगी वो तो आगे ही चली जाएगी, लेकिन जो light रेस यहां इस रिफ्लेक्टर पे हिट कर रही होंगी ना, ऐसे, ये देखो, ये रिफ्लेक्ट करने के बाद पैरेलल चली जाने वाली है, क्योंकि देखो ये जो सोर्स है ये इस बार फोकस पे रखा हुआ है और फोकस से निकलने वाली light रेस जो कि मिरर पे हिट करें वो रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल जाती हैं, कुछ ऐसे। तो यानी कि क्या होगा कि हमें एक हाईली फोकस्ड light की बीम मिलने वाली है टॉर्च के आगे की तरफ, और यहाँ पे बहुत ही ज्यादा इंटेंसिटी होने वाली है light की। अब इसी प्रिंसिपल का इस्तेमाल होता है एक किसी भी गाड़ी की हेडलाइट में, और इसलिए हमें हेडलाइट के आगे बहुत ही ब्राइट रोशनी मिलती है। अब देखो, अगर हम रिफ्लेक्शन की बात करें तो साउंड भी बिल्कुल ही light की तरह बिहेव करती है। साउंड के रिफ्लेक्शन में भी एंगल ऑफ इंसिडेंस बराबर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल देख लो, तुम यहाँ पे स्टेज पे खड़े हो और तुम्हें एक लेक्चर देना है, और तुम्हारी जो ऑडियंस है ना, ये यहाँ सामने तुम्हारे बैठे हुए हैं यहाँ पे। अब तुम चाहते हो कि तुम्हारी जो सारी एनर्जी है, तुम्हारी जो सारी साउंड है, वो आगे की तरफ ही फोकस्ड हो जाए। तो इसके लिए तुम क्या करोगे कि पीछे, अपने पीछे एक कॉनकेव रिफ्लेक्टर लगा लेना, साउंड का कॉनकेव रिफ्लेक्टर। तो इससे क्या होगा कि जो भी तुम्हारी साउंड वेव्स पीछे की तरफ जाएगी ना, तो वो टकरा के आगे की तरफ फोकस हो जाने वाली है, आगे की तरफ रिफ्लेक्ट हो जाने वाली है। और इससे क्या होगा कि तुम्हारी सारी साउंड ये आगे की तरफ ही फोकस रहने वाली है तुम्हारे ऑडियंस की तरफ।
अब आओ एक बार वीडियो को समराइज कर लेते हैं। इस वीडियो में हमने concave mirrors की कुछ एप्लीकेशंस को देखा और ये सारी एप्लीकेशंस concave mirror की एक प्रॉपर्टी पे बेस्ड थी। अगर parallel rays of light concave mirror पे हिट करेंगी तो वो रिफ्लेक्ट करने के बाद एक पॉइंट पे फोकस हो जाने वाली हैं। और हाँ, इसका उल्टा भी ट्रू है। तो ये थी concave mirror की कुछ एप्लीकेशंस।